Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो AIIMS BSc paramedical entrance exam 2024 के एग्जाम सेंटर के रिगार्डिंग रहने वाला है। तो इससे जस्ट पहले जो मैंने वीडियो अपलोड करी थी वो बीएससी नर्सिंग जो आपका एम्स का होता है एंट्रेंस एग्जाम, उसके एग्जाम सेंटर से रिलेटेड मैंने बात करी थी। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, अदरवाइज आप चैनल के वीडियोज वाले सेक्शन में जाकर देख सकते हो, ठीक है। तो उसमें मैंने बीएससी नर्सिंग के जो exam centres all over India है उसके बारे में डिस्कशन किया था। अब इस वीडियो में देखेंगे कि जो AIIMS BSc paramedical के एग्जाम सेंटर्स है पूरे इंडिया में वो कहाँ कहाँ पर है, क्योंकि बहुत सारे आप में से कैंडिडेट्स होंगे जो दोनों एग्जाम फिल करना चाहते हैं, तो आप जो है बीएससी पैरामेडिकल के सेंटर्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन चाहते होंगे। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जो है आप देख लेना। तो अभी कुछ ही देर पहले जो है मैंने यहाँ पर एक फॉर्म फिल किया था जो आपका बीएससी पैरामेडिकल कोर्स के लिए था, तो उनकी पेमेंट हो गई एंड पेमेंट करने के बाद जो है अब यहाँ पर एग्जाम सिटी चूज करने का ऑप्शन आ गया। तो इसी के थ्रू हम लोग समझेंगे कि एग्जाम सिटी कहाँ कहाँ पर है, कौन कौन सी स्टेट में, ठीक है। तो अल्फाबेटिकली देखेंगे और मैंने आपको बताया कि जो आपको मतलब एग्जाम सिटी पास लगता है उसको आप पहले नंबर पर रखो, जो थोड़ा दूर है उसको दूसरे नंबर पर रखो, जो थोड़ा और दूर है उसको तीसरे नंबर पर रखो, ठीक है। लास्ट वाले में तो एनी अदर सेंटर करके चूज करना है, बस एक ही ऑप्शन आएगा उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी भी स्टेट मैं बताऊंगा वो अगर आपकी स्टेट नहीं है तो आपको वो वाली स्टेट में एग्जाम सेंटर चूज करना होगा जो आपके आसपास है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टेट चूज करते हैं। तो सबसे पहली स्टेट यहाँ पर असम है। असम में जो सेंटर यहाँ पर दिखा रहा है वो गुवाहाटी दिखा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर स्टेट है बिहार। बिहार में आप देख सकते हो सेंटर दिखा रहा है, मतलब एग्जाम सिटी दिखा रहा है पटना। तो बिहार वाले कैंडिडेट्स ये चूज कर सकते हैं, ठीक है, या बिहार के आसपास जो भी स्टेट है वो भी ये चूज कर सकते हैं। चंडीगढ़ है तो चंडीगढ़ में चंडीगढ़ मोहाली रीजन दिखा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ में रायपुर दिखा रहा है बीएससी पैरामेडिकल का एग्जाम सिटी। और दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली में दिल्ली एनसीआर वाला जो रीजन है, दिल्ली हो गया, न्यू दिल्ली हो गया, नोएडा हो गया, ग्रेटर नोएडा हो गया, ये सारे हो गए, ठीक है। फिर कर्नाटक है, कर्नाटका में बेंगलुरु आपका दिखा रहा है एग्जाम सिटी। एंड उसके बाद नेक्स्ट है केरला, तो केरला में यहाँ पर एर्नाकुलम और त्रिवेंद्रम है आपके बीएससी पैरामेडिकल के लिए। एंड नेक्स्ट है उसके बाद केरला के बाद मध्य प्रदेश है, तो मध्य प्रदेश में आप देख सकते हो भोपाल एग्जाम सिटी दिखा रहा है। महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में आप देख सकते हो मुंबई, नवी मुंबई वाला रीजन है। एंड उसके बाद ओडिशा है, ओडिशा में भुवनेश्वर दिखा रहा है। एंड उसके बाद नेक्स्ट है राजस्थान, ठीक है, तो राजस्थान में जयपुर और जोधपुर, ये दो एग्जाम सिटीज दिखा रहा है बीएससी पैरामेडिकल के लिए। फिर नेक्स्ट है तमिलनाडु, तमिलनाडु में चेन्नई एग्जाम सिटी दिखा रहा है। फिर नेक्स्ट स्टेट है उत्तराखंड, उत्तराखंड में देहरादून दिखा रहा है बीएससी पैरामेडिकल के लिए। और लास्ट में है वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के लिए कोलकाता में दिखा रहा है। तो आपने देखा जैसे उत्तर प्रदेश यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है, उत्तर प्रदेश नहीं दिख रहा, पंजाब नहीं दिख रहा, हरियाणा नहीं दिख रहा, तो जो भी स्टेट नहीं दिख रहे हैं तो आपको अपने नियर बाई जो स्टेट है, जो आपका नेबरिंग स्टेट है, आपके स्टेट के बगल में जो स्टेट है, उस स्टेट का एग्जाम सिटी आप चूज कर सकते हो। जैसे उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट हैं तो उत्तर प्रदेश वाले उत्तराखंड का देहरादून चूज कर सकते हैं या तो पहले नंबर पे, या फिर वो दिल्ली को चूज कर सकते हैं, ठीक है। जो भी उनको अपने घर से पास लगता है, दिल्ली अगर पास लग रहा है तो दिल्ली कर लो पहले नंबर पे, देहरादून अगर पास लग रहा है तो देहरादून को पहले पे कर लो, दिल्ली को सेकंड नंबर पे कर लो, ठीक है।
तो इस तरीके से कर सकते हो। तो 99% चांसेस यही होते हैं कि पहले नंबर पे जो आप करोगे वही मिलेगा। बहुत रेयर केसेस में आपको दूसरे नंबर वाला सेंटर जो है वो अलॉट किया जाता है। तो ये आपकी बीएससी पैरामेडिकल के एग्जाम सेंटर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो गई। बाकी और भी जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स होंगी कैटेगरी सर्टिफिकेट से रिलेटेड वो भी मैं जल्दी प्रोवाइड कर दूंगा जैसे ही इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आ जाएगा। तो आप अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। बाकी किसी को भी फॉर्म फिलअप में कुछ भी हेल्प चाहिए तो वो जो है ले सकते हैं। आपको कमेंट सेक्शन में मेरी टेलीग्राम आईडी का जो है लिंक मिल जाएगा, लेकिन वो चार्जेबल बेसिस पर रहेगा, तो अगर आपको मैसेज करना है तो आप उस पर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसको जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो, और बाकी जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दो, सो that कि मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड कर लूँ। Okay, so thank you and have a nice day.